OM NAMAH SHIVAY. प्रिय दर्शकों, मैं sandhyakakkar वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel में। आज हम बात करने वाले हैं कि makar राशि वालों के लिए october 2023 का महीना कैसा रहने वाला है। makar राशि, जिसके राशि स्वामी शनिदेव होते हैं, जो कि इस महीने सेकंड हाउस में विराजमान रहने वाले हैं। health की बात करें ना, तो ये जो महीना है आपके लिए पहले से बेटर रह सकता है, लेकिन फिर भी इस महीने आपको दांतों से संबंधित दिक्कतें, स्किन से रिलेटेड दिक्कतें और इसके साथ ही नसों से संबंधित दिक्कतें रह सकती हैं। तो इन चीजों का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना होगा। अपनी डाइट का भी बहुत ज्यादा ध्यान रखें। इस महीने आपको भाग्य का फुल सपोर्ट रहने वाला है, तो थोड़ी सी मेहनत से चीजों में सुधार हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि स्टूडेंट्स के लिए महीना कैसा रहने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए जो महीना है ना, आपके लिए काफी बेटर रह सकता है। थोड़े से प्रयास से आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। आपको चाहिए कि आप अपना फोकस जो है ना, अपनी स्टडी पर से बिल्कुल भी हटने ना दें, नहीं तो दिक्कतें आ सकती हैं। आप अपना पूरा फोकस अपनी स्टडी पर रखें, अपने करियर को इम्प्रूव करने पर लगाएं। मैरिड कपल्स की बात करें तो ये जो महीना है आपके लिए मिले जुले रिजल्ट लेकर आने वाला है। आपको चाहिए कि अगर इस महीने कोई भी सिचुएशन खराब होना तो अपने माइंड को पॉजिटिव रखें और तब डिसीजन लें। अपनी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, फिर ये रिश्ता है जो आपके लिए बेटर हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि लव कपल्स के लिए महीना कैसा रहने वाला है। लव कपल्स की बात करें ना, तो ये जो महीना है आपके लोगों के लिए काफी दिक्कतें लेकर आ सकता है। अगर आपने अपने पार्टनर को चीट किया या आप अपने पार्टनर के प्रति ईमानदार नहीं रहे तो आपको दिक्कत परेशानी आ सकती है। कोशिश करें अपने पार्टनर की रिस्पेक्ट करने की, नहीं तो आप अपने हाथ से अपने सुनहरे रिश्ते को गंवा सकते हैं। आपको चाहिए कि आप अपने रिश्तों को टाइम दें। अगर कोई दिक्कत परेशानी आ भी रही है तो उस चीज को बैठकर सॉल्व करने की कोशिश करें, नहीं तो आपके हाथ से सुनहरा रिश्ता जाते हुए देर नहीं लगेगी। बिजनेस की बात करें ना, तो ये जो महीना है आप लोगों के लिए काफी अप डाउन्स लेकर आने वाला है। आप अगर कुछ अपने बिजनेस में चेंज लाना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आपको इस महीने प्रॉफिट के तो अच्छे योग बने हुए हैं, लेकिन साथ में खर्चों के भी योग बने हुए हैं, इसलिए कोशिश करें प्लानिंग जरूर बनाएं और उसको फॉलो भी करें। अब हम बात करेंगे कि job वालों के लिए महीना कैसा रहने वाला है। job वालों की बात करें ना, तो ये जो महीना है आपके फेवर में रह सकता है। आपको मनचाही job मिलने के बहुत अच्छे चांस बने हुए हैं, क्योंकि भाग्य का आपको फुल सपोर्ट रहने वाला है। लेकिन आपको हर वक्त भाग्य के भरोसे नहीं रहना है। भाग्य तो आपका साथ देगा ही, लेकिन इसके लिए आपको हार्ड वर्क भी करना होगा। अब हम बात करेंगे वो कौन से उपाय करें जिससे ये जो महीना है आपके फेवर में रहे। आप क्या कर सकते हैं, आप दुर्गा चालीसा का पाठ करें, आप कंजकों को कुछ ना कुछ मीठा जरूर बांटते रहें, आप अपने पार्टनर की भूल से भी डिसरेस्पेक्ट ना करें, आप अपने पर्सनल हाइजीन का बहुत ज्यादा ध्यान रखें। तो आशा करते हैं ये जो महीना है आपके लिए बहुत सारी खुशियां और कामयाबी लेकर आएगा। OM NAMAH SHIVAY.